इस सवाल के साथ कि क्या 24 की लड़ाई मोदी वर्सेस ऑल है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सांसद के तौर पर अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी में। इस मुद्दे पर बात करने के लिए खास पैनल हमारे साथ जुड़ रहा है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार एन के सिंह सर जुड़ रहे हैं, हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता डॉक्टर धनंजय गिरी जुड़ रहे हैं, हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता डॉक्टर पूजा त्रिपाठी जुड़ चुकी हैं और समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता अनुराग भदौरिया साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं। भदौरिया साहब, उत्तर प्रदेश में तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी सांसद के तौर पर अपना नामांकन पत्र दाखिल कर चुके हैं।
जी नमस्कार। जी।
अब 2014 और 2019 के आंकड़े बताते हैं कि जब से मोदी पहुंचे हैं यूपी में समाजवादी पार्टी की मुश्किलें बढ़ती रही हैं। तीसरी बार बढ़ रही है क्या?
देखिए, एक चीज आप मान के चलिए, इस हिंदुस्तान के अंदर में जैसा आपने बोला तीसरी बार उत्तर प्रदेश से उन्होंने नॉमिनेशन किया है। भाई कोई भी व्यक्ति कहीं से भी नॉमिनेशन कर सकता है। उत्तर प्रदेश तो वैसे भी बड़ा दिल वाला प्रदेश है और हिंदुस्तान भी इतना अच्छा हिंदुस्तान है कि कोई कहीं से लड़ता है, हम सबका सम्मान करते हैं। लेकिन आप बताइए, भारतीय जनता पार्टी राज ठाकरे के साथ महाराष्ट्र में सपोर्ट लेके लड़ रही है, वही राज ठाकरे जिसने उत्तर भारतीयों को वहाँ पे पिटवाया था, तो क्या उनके बारे में दो शब्द भारतीय जनता पार्टी के नेता बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? उत्तर भारतीयों को किस तरह से पीटा गया था वहाँ पे, किस तरह से उनके सर फोड़े गए, किसी का सामान लूटा गया, किस तरह से उनको वहाँ से खदेड़ने की कोशिश हुई, तो क्या वो उत्तर भारत के लोग जो यहाँ हर किसी का सम्मान करते हैं, जब उत्तर भारत के लोग महाराष्ट्र में गए थे तो राज ठाकरे उनको दौड़ा रहे थे, तो क्या भारतीय जनता पार्टी राज ठाकरे के, के, के गठबंधन तोड़ेगी या राज ठाकरे के खिलाफ कुछ तो दो शब्द बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे कि सत्ता के सत्ता पाने के चक्कर में आप अपने लोग पिटेंगे, उनके उनको भी एक्सेप्ट कर लेंगे।
जी।
दूसरी बात, जहां तक कि देखिए आज का सवाल यह है कि मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी लड़ाई नहीं लड़ रही है और मुद्दों पर जनता लड़ रही है। इस बार समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन लड़ रहा है और जनता की लड़ाई लड़ रहा है।
ठीक है,
इस बार जनता ने मन बना लिया है कि भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करना है। इसीलिए आप देखिए कि भारतीय जनता पार्टी के मुद्दे कैसे बदलते जा रहे, चले जा रहे हैं।
ठीक है,
कहाँ चले थे विकास के मुद्दे, फिर मंगलसूत्र पे आ गए, मंगलसूत्र से फिर भैंस पे आ गए, भैंस पे फिर मीट मुर्गा पे आ गए और फिर वो बाबरी ताले पे भी पहुंच गए। अभी कहाँ कहाँ पाकिस्तान में घुस जाएंगे।
ठीक है, ठीक है।
इनके मुद्दे ही बदलते चले जा रहे हैं।
लेकिन लेकिन एनके सर, ठीक है, ठीक है अनुराग जी, एनके सर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नामांकन दाखिल के बाद आपको लगता है कि समाजवादी पार्टी की मुश्किलें इसलिए भी बढ़ती हैं कि ये वही पॉलिटिकल पार्टी है जो 2004 के बाद 2008 में ये तय कर रही थी कि केंद्र की सरकार रहेगी या जाएगी।
मैंने देश की जनता के कोई मुद्दे नहीं, महंगाई, बेरोजगारी, किसान, महिला समस्या, युवा, छात्र, ये मुद्दा नहीं है।
2019 के नतीजों के बाद पार्टी अपने वजूद का संघर्ष करती नजर आ रही थी।
आ, नहीं अनुराग, एक तो आपका जो ये प्रेमाइस है कि 2014 से मुश्किलें बढ़ी समाजवादी पार्टी की, 19 में और बढ़ गई, तो ये ऐसा नहीं होता है कि ये कॉन्टिन्यूटी में चलता है, लिहाजा 2024 में भी बढ़ जाएंगी, क्योंकि अगर ये होता तो कांग्रेस कभी शासन से न हटती, और अगर ये होता तो समाजवादी पार्टी कभी सत्ता में से न हटती। तो मेरे ख्याल से वो जो अनुराग कह रहे हैं उसका ये मतलब है कि अब जनता शायद रिव्यू कर रही है, लेकिन क्या ये जो कह रहे हैं ये सच है, और अगर है तो कितना है? मान लीजिए कि अगर बनारस से मोदी लड़ते हैं तो जाहिर है उनका इन्फ्लुएंस पड़ेगा। एक ऐसा नेता जिसने BJP के भाग्य को पलट दिया, 18% जिस भी, जो BJP 18% पाई थी 2009 में, वो आज अगर 37% पे है, दूने पे है पूरे देश में, तो आप समझ सकते हैं कि मोदी की मकबूलियत के बारे में कुछ कहना नहीं। लेकिन क्या ये जो अनुराग कह रहे हैं कि पलट देगी, तो क्या वाकई ऐसा है? हो सकता है कि अगर 37% नहीं है तो 36% हो, 35% हो या 38-39% हो, इस पे तो बहस हो सकती है।
जी। ठीक है,
लेकिन यह कहना कि आ, आ, ये शाश्वत रहेगा, यह भी गलत है।
ठीक है,
और यह भी नहीं संभव है कि मोदी लगातार अपने 38% पे रुके रहें।
ठीक है,
हो सकता है 2% कम हो और वो 2% काफी ज्यादा होगा। अगर 2% बढ़ जाता है तो वो भी काफी होगा।
ठीक है। डॉक्टर गिरी, प्रधानमंत्री के तीसरी बार नामांकन के बाद क्या आपको लगता है कि उत्तर प्रदेश और खासकर बिहार में भी जो पूरी पूर्वांचल की पट्टी है, इसमें भारतीय जनता पार्टी रणनीतिक बढ़त अपनी बना लेती है? कम से कम 14 और 19 के नतीजे ऐसा बताते हैं।
अनुराग जी देखिए, आज माँ गंगा के अवतरण दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तीसरी बार नॉमिनेशन फाइल किया है। नरेंद्र मोदी नेशन की नवई नैया के खवैया नरेंद्र मोदी के सामने कोई चुनौती ही नहीं है। चुनाव बिल्कुल एक तरफा है। गांव गरीब किसान नौजवान के बीच में आप चले जाइए, लोगों के बीच में चले जाइए, पूर्वांचल के भारत के पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण चारों दिशाओं में चले जाइए, हर तरफ में अपने महबूब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के, के एक झलक पाने की जिस तरह से जनता में बेचैनी है, जिस तरह से जनता अकुलाई हुई है कि, कि प्रधानमंत्री को देखना चाहती है, महसूस करना चाहती है, क्योंकि गांव गरीब किसान नौजवान के लिए भोगी हुई बात, भोगा हुआ यथार्थ है, कोई किताब में पढ़ी हुई बातें नहीं है। और जनशक्ति से लेकर के जीवन का विस्तृत अनुभव, विस्तृत पैमाने पर जीवन को जिया है, जो समझा है, और वैश्विक स्तर पर जिस रैंकिंग में छिहत्तर परसेंट के साथ आज दुनिया में नरेंद्र मोदी जी का नाम है, जिस तरह से एक एक व्यक्ति, आज काशी का कायाकल्प हो गया, काशी जिसमें पाँच हजार लोग बाबा के कॉरिडोर में रहते हैं, आज पंचानवे हजार लोगों की व्यवस्था की गई है। जो काशी को, काशी का मतलब होता है प्रकाश, वो जो, जो ज्ञान के प्रकाश की नगरी को जिस तरह से आज खड़ा किया गया है, जिस तरह से उसको संरक्षित किया जा रहा है, भारत के सांस्कृतिक पुनर्जागरण का केंद्र बनाया गया है, हम कह सकते हैं कि आने वाली नस्लें इस पर नाज करेगी जब उन्हें पता चलेगा कि आपने नरेंद्र मोदी जैसे व्यक्तित्व को ऐसा जीता जागता कोई जीवंत प्राणवंत व्यक्ति जैसे धरती पर रहा होगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
दूसरी बात जो हमारे सपा के मित्र कह रहे थे, सपा के मित्र, सपा ने राम भक्तों पर एक minute Anurag ji, let me complete, let Anurag ji, एक मिनट।
डॉक्टर त्रिपाठी जी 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 कंप्लीट कीजिए, संक्षेप में, संक्षेप में। जी जी संक्षेप में, हाँ।
आप देखिए, एक तरफ शिवसेना है जो कहती है कि राम मंदिर के निर्माण को तो बाबरी मस्जिद विध्वंस में मेरा हाथ है, दूसरी तरफ उसको बचाने के लिए गोली चलवाने वालों के साथ सपा साथ है, और दोनों एक मंच पर हाथों में लिए हाथ है। ये कैसा नजारा है? इसीलिए 14, 17, 19, 22 चार चुनाव में सपा
अरे तो भैया
ठीक
की हो गई
नृपेंद्र
है, ठीक है, ठीक है।
सफाई।
मिश्रा जी उस समय क्या थे ये
इस चुनाव में तो सपा
अनुराग,
बता दीजिए मुझे, जिस
दफा हो जाएगी,
अनुराग भदौरिया आप जवाब
जिनको आपने ट्रस्ट का
अब कुछ बचा ही
दीजिएगा, मैं आऊंगा आपके
चेयरमैन बना रखा
नहीं
पास, लेकिन उससे पहले
है।
इनके पास, क्योंकि कोई
डॉक्टर पूजा त्रिपाठी,
नृपेंद्र मिश्रा जी किस पद पे थे
वैचारिक
ठीक है, ठीक
उस समय?
बल तो है नहीं इनके पास।
है, डॉक्टर पूजा त्रिपाठी, दो हज़ार, 2019 में राहुल गांधी वायनाड से चुनाव लड़ते हैं।
नृपेंद्र मिश्रा जी किस पद पे थे?
2014 के मुकाबले 2019 में केरल में कांग्रेस पार्टी को सिर्फ 5 से 6 प्रतिशत वोट का ही फायदा हो पाता है राहुल गांधी के केरल पहुंचने पर, वायनाड पहुंचने पर। वहीं दूसरी तरफ अगर उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, नरेंद्र मोदी 2014 में वाराणसी पहुंचते हैं। 2014 से पहले 2009 में सिर्फ 9 सांसद थे भारतीय जनता पार्टी के, 17 से 22 फीसदी वोट शेयर था। 2014 में जैसे ही मोदी वाराणसी में पहुंचते हैं, 9 की संख्या बढ़कर 72 हो जाती है, 70 प्लस 2 72 होती है और वोट प्रतिशत 42 से 50 फीसदी हो जाता है। आपको लगता है कि एक बड़ा फासला, एक बड़ी लकीर है जब हम तुलना करते हैं राहुल गांधी की नरेंद्र मोदी से, जब हम तुलना करते हैं केरल मॉडल की उत्तर प्रदेश मॉडल से?
सबसे पहले तो अनुराग जी, जो आपने ओपनिंग स्टेटमेंट दिया था नरेंद्र मोदी वर्सेस ऑल, उसको मैं Narendra Modi versus people of India करना चाहूंगी, क्योंकि जिस तरीके से नरेंद्र मोदी जी इस कैंपेन, अभी धनंजय गिरी जी उनको बिल्कुल विश्व गुरु बना दिए थे, उनकी वैश्विक रैंकिंग की बात कर रहे थे, पर सवाल यह है कि नरेंद्र मोदी जी अपने पॉलिटिकल कैंपेन्स में अपनी ही जो भी धनंजय गिरी ने इनकी प्राथमिकताएं बताई, जो इनके लाभार्थियां बताई, उसकी बात नहीं करते। ये वही बात है ना अनुराग जी कि वो दिन को कहता रात है, जितना ऊंचा राजा उतनी ऊंची बात है। तो वही जित नरेंद्र मोदी जी पहले मछली मटन पे शुरू करते हैं, फिर मंगलसूत्र पर आ जाते हैं, फिर कहते हैं कि कांग्रेस आपका पैसा लेके मुसलमानों को बांट देगी, कांग्रेस आपकी भैंस खोल के मुसलमानों को बांट देगी, बाबरी ताले पे आ जाते हैं पाकिस्तान। और इस चुनाव का सबसे बड़ा रुझान बता रही हूं मैं आपको चार चार फेजेस का। जब नरेंद्र मोदी जी, मोदी जी पॉलिटिकल कैंपेनिंग से वो कहते हैं कि अंबानी अडानी टेम्पो में पैसा डाल के कांग्रेस को ब्लैक मनी पहुंचाते हैं, यह बताता है कि नरेंद्र मोदी जी के पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई है।
पूजा जी, पूजा जी, जो बुनियादी सवाल था उसका जवाब कहीं भटक गया।
आपने ये बात की अनुराग, अनुराग जी,
जी, मैं ये समझना चाह रहा हूं कि जब प्रधानमंत्री वाराणसी से चुनाव लड़कर भारतीय जनता पार्टी की तस्वीर बदल देते हैं तो वही चमत्कार राहुल गांधी केरल में क्यों नहीं कर पाते?
बिल्कुल मैं आपको बताती हूँ राहुल जी 2019 में जी राहुल गांधी जी वायनाड से चले और प्रधानमंत्री जी भी बिल्कुल स्वतंत्र थे, वो साउथ में किसी से भी अपनी सीट से नॉमिनेशन भर देते, वो तो विश्वगुरु हैं, वो साउथ से भी जीत जाते, पर उन्होंने साउथ में सीट नहीं भरी। राहुल गांधी जी की आप बात करें, वो वायनाड में इस देश में सबसे बड़े अंतर से चुनाव जीते थे और उन्होंने वायनाड में बहुत ज्यादा काम भी किया है।
ठीक,
अगर आप कहते हैं कि राहुल गांधी जी छोड़ के चले गए, तो राहुल गांधी जी रायबरेली से भी चुनाव लड़ रहे हैं और वायनाड से भी लड़ रहे हैं।
ठीक है, ठीक है। अनुराग भदौरिया, ठीक है, ठीक है, मैं आऊंगा।
लेकिन आज हम काशी की बात करते हैं, आज प्रधानमंत्री जी ने मां गंगा को नमस्कार करके,
डॉक्टर पूजा त्रिपाठी, माफ कीजिए वक्त थोड़ा कम है। अनुराग भदौरिया, 2019 में हमने देखा 14 के मुकाबले 15 सीटें ऐसी थी जहां पर भारतीय जनता पार्टी 5 लाख वोटों के मार्जिन से जीती थी। 2014 में भी हमने देखा कि 30 साल के बाद किसी पॉलिटिकल पार्टी को पूर्ण बहुमत मिल रहा था।
14 के मुकाबले 19 में 88 लोकसभा सीट ऐसी बढ़ गई BJP की जहां पर मार्जिन 50 फीसदी वोट शेयर से ज्यादा का था। 11 राज्यों में तो विपक्ष का खाता ही नहीं खुल पाया था। 421 में से कांग्रेस के 148 ऐसे उम्मीदवार थे जिनकी जमानत जब्त हो गई थी। आपको नहीं लगता कि इन आंकड़ों के साथ BJP बहुत ज्यादा आत्मविश्वास के साथ चुनाव लड़ रही है? कैसे विपक्ष मुकाबला करेगा?
देखिए देखिए, भारतीय जनता पार्टी के बाद आत्मविश्वास होता, अगर उन्होंने जनता का काम किया होता तो उनको मुद्दों पे रहते, वो मुद्दों से ध्यान ना भटकाते, पाकिस्तान ना घुस जाते बार बार, बाबरी ताले की बात ना करते, बार बार यहाँ पे आ, मीट मछली मंगलसूत्र और भैंस पे ना आ जाते, तो बात करते कि उन्होंने किसानों के लिए किया है, गिनाते कि हमने किसानों को एमएसपी की गारंटी दी है, किसानों के लिए हमने क्या क्या किया, गिनाते। वो नहीं गिनाया, नहीं किया इसलिए नहीं गिना पा रहे ना। गिनाते युवाओं के लिए उन्होंने क्या क्या रोजगार दिया, तो यहाँ पे युवा बेरोजगारी से आत्महत्या तो नहीं कर रहा होता ना। बताते छात्रों के लिए उन्होंने क्या क्या किया है, यहाँ छात्रों का पर्चा तो लीक नहीं हो रहा था। और ये, ये, ये लोग जिनको भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हैं तो उन भ्रष्टाचारियों को तो साथ ले घूमते हैं। अभी तो इनके प्रवक्ता आज नहीं आपके चैनल पर एक प्रवक्ता तो फोटो लेके घूमते थे, गायत्री प्रजापति की फोटो दिखाते थे, रोज आते थे टीवी चैनल पे। अब वो फोटो सही थी गायब हो गए, वो ला ही नहीं रहे फोटो, कहां से लाएंगे फोटो?
ठीक है,
अब गायत्री प्रजापति की जो पत्नी है, धर्म पत्नी है, वो प्रचार भारतीय जनता पार्टी के लिए कर रही है। अब किस मुंह से फोटो लेके घूमेंगे, किस मुंह से ये अशोक चौहान के बारे में बोलेंगे कि इन्होंने जो हमारी विधवा आर्मी की जो हमारी जो उनकी उनकी जो पत्नी थी उनके मकान हड़पे थे।
ठीक ठीक है, नहीं उन्होंने भी ठीक है, अभी डॉक्टर गिरी भी सवाल खड़ा कर रहे थे शिवसेना और समाजवादी पार्टी के गठबंधन का, उस चक्कर में नहीं पड़ते हैं। लेकिन इनके सर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वाराणसी में मौजूदगी 2004 और 9 के मुकाबले 14 और 19 में BJP का प्रदर्शन, सिर्फ उत्तर प्रदेश नहीं बिहार में भी अब दुगने का फासला है सर, दुगने से भी ज्यादा का फासला नजर आता है आंकड़ों के लिहाज से, वोट प्रतिशत के लिहाज से। आपको लगता है कि वाकई मैटर करता है अगर एक बड़ा नेता उतरता है तो?
देख, बहुत मैटर करता है, इसमें कुछ कहना ही नहीं है कि जो BJP राम मंदिर के डिमोलिशन के बाद, बाबरी मस्जिद राम मंदिर स्ट्रक्चर डिमोलिशन के बाद भी लगातार उसका परसेंटेज अगर आप देखें तो 98, 1998 के बाद घटता रहा, 99 में, 2004 में, 2009 में लगातार घटता रहा। वो BJP एक नरेंद्र मोदी नाम का व्यक्ति आता है और उसके भविष्य को बिल्कुल बदल देता है। लेकिन आपके तर्क में एक गलती है कि राहुल गांधी और मोदी जी का पिछले दो चुनाव में मुकाबला नहीं रहा, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो वायनाड से अगर आप कंपेयर, कंपेयर करेंगे तो साउथ में तो हम आपसे दूसरा सवाल करते हैं कि क्या मोदी जी अगर यही मकबूलियत थी तो तमिलनाडु में क्यों नहीं सीट पा पाते हैं, क्यों नहीं साउथ इंडिया में घुस पाते हैं उस तरह से? तो इसका ये एक शाश्वत भाव नहीं होता है। आज अगर मोदी जी 2024 में हम डिस्कस कर रहे हैं तो पिछले रिकॉर्ड करके डिस्कस नहीं करेंगे।
जी।
आज नया क्या परसेप्शन है पब्लिक का, और क्या यह बात गलत है कि इस चुनाव में जिस तरह इमोशनल मुद्दे लाए गए, इमोटिव इश्यूज लाए गए, वो कहीं ना कहीं दिखाता है कि जो डेवलपमेंट के पैरामीटर से उसके साथ एक बैलेंस जो है वो गड़बड़ हो गया है। तो अगर इमोशनल इश्यूज ज्यादा आ रहे हैं तो क्या कहीं ये तो नहीं है कि कोई फ्रस्ट्रेशन हो?
ठीक है, ठीक है।
ये जो एक लॉजिक है वो विपक्ष की है, मुझे नहीं लगता कितना संभव, लेकिन एक विपक्ष को देखना पड़ेगा कि।
हालांकि हालांकि सर, हालांकि केरल को राहुल गांधी ने चुना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नहीं चुना दक्षिण को, लेकिन कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया लोकसभा के चुनाव में। केरल में भारतीय जनता पार्टी का वोट प्रतिशत बढ़ा और इस बार भी वो मानकर चल रहे हैं। लेकिन धनंजय गिरी, जो बात एनके सर कह रहे हैं और जो आरोप आप पर अनुराग भदौरिया और डॉक्टर पूजा त्रिपाठी लगा रही हैं, वो ये कि अब चौदह और उन्नीस वाली स्थिति नहीं है, अब तो सवाल जनता आपसे पूछ रही है।
न, मैं ये, मैं भी ये कहता हूं कि चौदह और उन्नीस से बेहतर स्थिति चौबीस में है, क्योंकि कांग्रेस ऑल टाइम सबसे लो सीटें लड़ रही है। इतनी इतिहास में कांग्रेस कभी इतना सीट कम नीचे नहीं लड़ी। दूसरा, एक तरफ मजबूत एनडीए जो प्रधानमंत्री जी के नॉमिनेशन में आपको दिखा होगा, दूसरी तरफ बिखरा हुआ विपक्ष है। कैसे बयालीस की बयालीस ममता बनर्जी लड़ रही है वहां, और फिर भी कांग्रेस से अलायंस है। केरल में केरल कम्युनिस्ट और और कांग्रेस का पूरे देश में अलायंस है, और केरल में राहुल गांधी का बाजा यानी राजा ही बजा रही है। तो अब ऐसे बिखरे हुए विपक्ष से हम कैसे बात करें? ऐसे पिद्दी विपक्ष, हम भी चाहते हैं मजबूत विपक्ष बने, मजबूत विपक्ष मजबूत राष्ट्र के लिए जरूरी है, लेकिन ऐसे हाशिए का हाहाकार करता हुआ विपक्ष, ऐसा हतभागा विपक्ष, ऐसा ऐसी दुर्गति की स्थिति में कभी
ना ये बताओ
ठीक है, अनुराग भदौरिया जवाब दे रहे हैं
इतिहास में नहीं रहा। क्यों? क्योंकि
सस्ती भाई आप तो आप
डॉक्टर गिरी आपको।
वैचारिक बल का अभाव है।
तो रुपए डॉलर के मुकाबले मजबूत करने आए थे, अब तो डॉलर अब तो डॉलर और और, और रुपए के मुकाबले और मजबूत हो गया, तिरासी रुपए हो गया।
एक तरफ कहते हैं कि सर झुकाना पड़ता है जनता के कदमों में, सियासत में हाथ यूं सरदारी नहीं आती। भदौरिया जी को तो बीच में भड़बड़ाने की आदत है। मैं कह रहा हूं कि जब वो बोलते हैं तो मैं बहुत ध्यान से सुनता हूं।
आप बताओ, अरे 205 लाख करोड़ का कर्जा देश पे लाद दिया आपने, मात्र 10 साल में आप डेढ़ लाख करोड़ का कर्जा आपने ले लिया देश के लिए, देश के ऊपर।
मैं चाहता हूं कि विपक्ष के मुंह में आवाज हो, कोई बात हो, हमारी किसी नीतियों का विरोध हो, लेकिन उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। तो भैंस की बात करेंगे, उनके समय में पुलिस आती थी भैंस खोजने, उसी पुलिस के भौकाल से आज आज आप, आज अपराधी दग है।
आप हर व्यक्ति एक लाख चालीस हजार के कर्जे में डूबा हुआ है। आप बताइए आपने कौन सा काम किया है? डीजल पेट्रोल पैंसठ रुपए से सौ रुपए पार हो गया है,
आप देखिए, इतनी छोट इतना
ठीक है,
उसके बारे में कुछ
छोटा सा दल
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
बताएंगे कि नहीं बताएंगे?
जिसमें नहीं है जनता का बल, और हर बात
यहाँ दाल जो
ठीक है, माफ
में बोल बोल रहे कि
मिनिमम दूध खरीदते हम लोग तीस रुपए पैंतीस रुपए से सत्तर रुपए लीटर हो गया है।
कीजिए, माफ कीजिए, लेकिन डॉक्टर पूजा त्रिपाठी आप कुछ कहना भी चाह रही हैं, लेकिन
दाल खरीदने
अनुराग जी,
लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि इसका भी विश्लेषण होना चाहिए कि वो उत्तर प्रदेश जो कांग्रेस पार्टी का गढ़ रहा, अब रायबरेली और अमेठी की चर्चा तो अब भी होती है, वहां क्या वजह रही कि 2014 में नरेंद्र मोदी पहुंचते हैं और भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस का एक तरीके से सुपड़ा साफ कर देती है बीते 10 साल में?
जाओ तो यहाँ पे साठ रुपए पैंसठ रुपए दो सौ रुपए किलो हो गई है। कमाल है भाई।
कांग्रेस के लिए भी तो आत्ममंथन की ये बात होगी।
कांग्रेस के लिए बिल्कुल आत्ममंथन की बात है अनुराग जी, और इसलिए कांग्रेस एक इंडिया अलायंस में सबसे बड़ी पार्टी और इंडिया और उत्तर प्रदेश में हम समाजवादी पार्टी की जैसे सशक्त पार्टी के साथ लड़ रहे हैं। लेकिन बात यहाँ कांग्रेस की और समाजवादी पार्टी की नहीं है, बात है कि इन्होंने क्या मुंगेरी लाल के हसीन सपने दिखाए थे 2014 में जब भी उत्तर प्रदेश में आए थे, बहुत हुई महंगा महिलाओं पर वार, अब की बार मोदी सरकार, और ये प्रज्वल रेवन्ना पर के पास जाके कहते हैं आप उन्हें वोट दीजिए हम उन्हें शक्ति देंगे। ये कहते थे बहुत हुई महंगाई की वार, आज हम पेट्रोल डीजल भरा रहे हैं सौ रुपए से ज्यादा, आज चार सौ का सिलेंडर हो गया है सोलह सौ का। इन्होंने कहा था युवाएं नहीं रहेंगी। 2 करोड़ का वादा किया था इन्होंने, 2 करोड़ का। जनता ने इन्हें विकास के लिए वोट दिया था और आज प्रधानमंत्री जी मटन, मछली, पाकिस्तान, मुस्लिमों को घुसपैठिया कहते हैं, तो वो जनता के साथ चलते हैं। जो मैंने पहली बात कहा, इस नरेंद्र मोदी वर्स, नरेंद्र मोदी ji versus people of India. आज हम ये 8,000 करोड़ के इलेक्टोरल बॉन्ड के घोटाले पर बैठे हैं और इन ये इनकी ऐसी वॉशिंग मशीन है कि हजारों करोड़ों के घोटाले पे जो इनको एक दिन पहले कहते थे कि अजीत पवार 10,000 करोड़ का आदमी है, 2 दिन बाद उसको उप मुख्यमंत्री बना देते हैं।
ठीक है,
हिमंता बिस्वा शर्मा है, हर कोई है। इनकी आज इनकी आप लोकसभा लिस्ट देख लीजिए, 40% वो लोग हैं जो दूसरी पार्टी से छूट के आए हैं।
ठीक है, ठीक है।
मतलब भाजपा कार्यकर्ता के पास आज दरी बिछाने से ऊपर कुछ नहीं है।
लेकिन लेकिन एनके सर, तीसरी बार वाराणसी में प्रधानमंत्री मोदी की मौजूदगी, उनका नामांकन, आपको लगता है साइकोलॉजिकली बढ़त
तो यही मोदी जी जो हमें
दीक्षित जी, दीक्षित जी, दीक्षित जी,
बनाता है भारतीय जनता पार्टी की? डॉक्टर गिरी आऊंगा आपके पास, सिंह सर, डॉक्टर गिरी आऊंगा आपके पास, सिंह सर
क्या बिल्कुल बिल्कुल सही आपने कहा है। कल जो उन्होंने वो किया, रोड शो किया और उसके जो प्रतीक दिखाए, असल में ये पूरे हिंदुस्तान में पॉलिटिक्स ऑफ सिंबलिज्म है, तो उसके मोदी बहुत अच्छे समझदार हैं, मतलब ज्ञाता है। कल उन्होंने वेद पाठन वहां करवाया, कल वो जिस तरह से गंगा मां ने उनको गोद ले लिया है ये कहा, तो ये सिंबल्स है जो पूरे कंट्री में जाते हैं। और ये जो सिंबल्स होते हैं, अब इशू क्या है, क्या जनता इश्यूज पे ठहरी हुई है या जो हाईली इमोशनल चीजें हैं जो मोदी ने आज भी आज भी किया।
जी,
तो प्रधानमंत्री ये जानते हैं इंडियन साइके कैसे काम करती है, और बिल्कुल सही है कि अगर आज उन्होंने जो शो किया है उसका असर पड़ेगा। हम इसको नकार नहीं सकते कि भारत में ये जो इश्यूज है ये मैटर करते हैं, वरना BJP पिछले अगर देखें आप 20-30 सालों में तो कहां से कहां पहुंची है, और सिर्फ मोदी की वजह से नहीं, 1991 के बाद से ये रफ्तार पकड़ा है, जब इन्होंने पालनपुर में राम मंदिर को अपने उसमें ले लिया, अपने एजेंडा में ले लिया।
बिल्कुल जी, जी, बिल्कुल।
तो हमें लगता है कि हमें इस तरह देखना पड़े कि भारतीय जनता की सोच कैसी है, क्या वो इश्यूज पे है या इमोटिव इशू जो मोदी रेस कर रहे हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल बिल्कुल। और बिहार में भी क्या असर पड़ा? 2009 में भारतीय जनता पार्टी को बिहार में 12 लोकसभा सीटें मिली थी, 14 में 22 सीटें, 19 में 17 सीटें। सिर्फ एक सीट बिहार में विपक्ष के पास थी, बाकी सारी भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन के पास थी। डॉक्टर गिरी, आप कुछ कहना चाह रहे थे?
देखिए, साबरमती के संत ने जो सपना देखा था, साबरमती के संतान उसको पूरा कर रहे हैं। और जिस ढंग से नेशन का विकास नरेंद्र मोदी आज किए जा रहे हैं, विपक्ष जो लगातार बातें कह रहा है, आप बताइए कि कांग्रेस पार्टी कथित तौर पे कथित तौर पे मंडल कमी के करीब आना चाहने की कोशिश करती है, लेकिन उनके नेता बंडल समझते हैं और कांग्रेसी नेताओं के नौकर के पीए के चाकर के घर से जो बंडल मिलता है वो तो देश की जनता के आंखें फटने की फटी रह जाती है। कांग्रेस कमीशन के, के नेता मंड, कम, मंडल कमीशन की जगह कमीशन समझते हैं और जो कमीशन खोरी का कल्चर कांग्रेस में चल रहा है दूसरा, बहन को ये भी सोचना चाहिए कि कर्नाटक के विधानसभा अध्यक्ष रमेश ने कहा था महिलाओं के लिए कितनी गंदी बात कही थी कि if you can not stop rape you enjoy it. तो ये घटिया मानसिकता जो कांग्रेसियों की रही है, कांग्रेस के कल्चर से जो इस तरह के वल्चर पैदा हुए, इसी कारण से कांग्रेस इतिहास होती जा रही है और भारतीय जनता पार्टी
डॉक्टर त्रिपाठी, डॉक्टर पूजा, संक्षेप में।
हाँ, मैं अभी
भाजपा भारत का भविष्य
डॉक्टर पूजा,
अभी गिरी जी ने साबरमती के संत की बात की, अनुराग जी मुझे बोलने दीजिए गिरी जी।
है।
अभी साबरमती के संत की बात की, भाजपा का ये दोगलापन है कि जब, जब ये गांधी जी को याद करते हैं, जब जी ट्वेंटी के राष्ट्राध्यक्ष आते हैं वैसे गांधी जी को याद करते हैं। आज वाराणसी में प्राइम मिनिस्टर जी नॉमिनेशन भर रहे हैं ना, वाराणसी के सर्वोदय सेवा संघ को जो दो उन्नीस सौ पचपन में बना था, जिसे आचार्य विनोबा भावे जो साबरमती के संत के गुरु थे, उनको,
देखिए बहन, पहली बात आपने बहुत गंदी शब्द का इस्तेमाल किया है, नहीं, नहीं, बहुत गंदे शब्द का इस्तेमाल किया है। साबरमती के संत की हत्या कांग्रेसियों ने की जब बाबू के सपना था ग्राम राज्य, और आपने जाकर के कह दिया कोर्ट में
उनको, उनको ध्वस्त का कर दिया। दूसरा, हाँ
ठीक है, ठीक है, ठीक
कि राम
क्या
है, विषयांतर नहीं होते हैं,
काल्पनिक थे।
बात करते हैं गिरी जी,
ये बहुत गंदे शब्द, आप एक महिला
माफ कीजिए, माफ कीजिए,
गोडसे की
है, मैं
विषयांतर नहीं होते हैं। अनुराग
पूजा आप लोग
बहन के नाते आपका
भदौरिया 30 सेकेंड,
करते हैं, गोडसे
सम्मान कर रहा हूं, लेकिन
मोदी के
जिंदाबाद आप
दोगलापन
नामांकन के बाद सपा की
लोग
शब्द आपको
मुश्किलें बढ़
करते हैं,
वापस लेने होंगे।
रही हैं क्या?
ये बहुत घटिया
साबरमती के संत गोडसे जिंदाबाद आप
अनुराग भदौरिया,
कांग्रेसी
कहते हैं।
केवल, केवल अनुराग भदौरिया।
मानसिकता के घटिया।
देखिए, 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 सीधी सी बात है कि मुश्किलें तो भारतीय जनता पार्टी की अब तो बढ़ गई हैं बुरी तरीके से। जैसे जैसे, अ, च-, अ, जैसे चरणों के चुनाव खत्म होते जाते हैं, भारतीय जनता पार्टी घबराती जाती है, परेशान होती जा रही है। चूंकि जनता ने मन बना लिया इस बार इंडिया गठबंधन को सत्ता में लेके आएगी, वो एनडीए गठबंधन को सत्ता से बाहर कर रही है।
चले चले।